क्वेश्चन नंबर 115 में दिया है कि sec theta minus one by sec theta plus one का जो वैल्यू है टू द पावर एन का वैल्यू है cosec theta minus cot theta है, तो हमें बताना है एन का वैल्यू क्या होगा। अच्छा, अगर हम बात करें cosec theta minus cot theta की, इसको हम क्या लिख सकते हैं कि यह है one minus cos theta divided by sine theta, ठीक है। चलिए फिर आते हैं sec theta minus one by sec theta plus one की। अगर इस पावर एन है ना, अगर इसको हम कॉस में बदलने जाएं तो ऊपर आ रहा है वन माइनस कॉस थीटा, नीचे आ रहा है आपका वन प्लस कॉस थीटा का पावर एन। हमें साइन चाहिए तो साइन के लिए क्या किया हमने, ऊपर नीचे ना वन माइनस कॉस से मल्टीप्लाई किया, तो वन माइनस कॉस का स्क्वायर हो जाएगा, नीचे आ जाएगा one plus cos theta into का वन माइनस कॉस थीटा और ऊपर ओवरऑल का पावर क्या है n. One minus cos theta का होल स्क्वायर, नीचे आ गया one minus cos square theta, इसको आप साइन स्क्वायर थीटा भी बोल सकते हो, का पावर एन। तो भाई मेरे one minus cos theta by sine theta का पावर आ गया है टू एन। अब जो क्वेश्चन में है बोला है कि इसका वैल्यू है one minus cos theta by sine theta, बोले तो टू एन का वैल्यू वन है, एन का वैल्यू हो जाएगा वन बाई टू, मतलब कि सही आंसर आ गया ऑप्शन नंबर डी।
तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे बेस्ट Pyq का सोल्यूशन मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सॉल्यूशन के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।